बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. Pizza तो आपने बहुत तरह के खाए होंगे, लेकिन मैं आज आपके साथ थोड़ी डिफरेंट ही pizza की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आज मैं बना रही हूँ pizza roll, जो कि बनाना बहुत ही आसान है और खाने में भी ये बहुत ही मज़े का बनता है। अगर किसी को pizza बनाना बहुत मुश्किल लगता हो तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, तो फिर आपका भी pizza जो है बिल्कुल ही परफेक्ट बनेगा। तो आइए फ्रेंड्स, आपके साथ मैं इसकी रेसिपी शेयर करती हूँ। तो ये देखें, सबसे पहले ले लिया है मैंने 500 ग्राम मैदा, इसको मैंने छान लिया था। आइसिंग शुगर है 50 ग्राम, साल्ट है 7 ग्राम, ईस्ट है 10 ग्राम, ऑयल लिया है मैंने 50 ग्राम, टू एग्स इसमें मैंने शामिल कर दिए हैं। और अब इन सब चीज़ों को हाथ से पहले मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो उसको ज़रूर लाइक करें, शेयर करें अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। तो देखिए, इन सब चीज़ों को मैंने अच्छी तरह मिक्स कर दिया है। अब पानी इसमें मैं शामिल करूँगी 200 ग्राम। आप अपने हिसाब से ही पानी इसमें शामिल करें। pizza dough को ज़्यादा सख्त नहीं गूंदना है, नॉर्मली इसको गूंदना है। तो देखिए, जब पानी इसमें शामिल करेंगे तो ये डो जो है थोड़ी हाथ से चिपकती है, लेकिन जितना इसको गूंदेंगे तो इतना ही सही होती जाती है फिर ये। तो देखिए, अब एक ट्रे में मैंने डाल दिया है थोड़ा सा मैदा और अब इस मैदे के ऊपर दोबारा से इस डो को मैं अच्छे से गूंद लूँगी। पाँच से दस मिनट तक के लिए इसको मैदे को मैंने अच्छे से गूंद लिया था। pizza की डो को आप जितना ज़्यादा अच्छे तरीके से गूंदेंगे तो pizza की रोटी जो है उतनी ही अच्छी बनती है। तो देखिए, अभी पाँच से छः मिनट हो गए हैं मुझे इसको गूंदते हुए और अभी देखिए बिल्कुल हाथों से चिपक भी नहीं रही है। और अब टू टेबल स्पून इस पर मैंने ऑयल डाल दिया है और इस ऑयल को मैं इस डो में अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी, जिससे ये डो और भी ज़्यादा अच्छी सॉफ्ट बन जाती है। और आखिर में इसको मैं ऐसे ही गूंदूँगी जैसे आटा गूंदते हैं, इसी तरह से इसको मैं अच्छे तरीके से गूंद लूँगी। तो ये देखिए, pizza dough जो है बिल्कुल तैयार है। और अब इस डो को मैं रख दूँगी एक बाउल में। जिस बाउल में मैंने मैदा मिक्स किया था उसी में मैंने थोड़ा सा ऑयल डाल दिया था, उसको मैंने अच्छे से ब्रश कर लिया है। और अब डो को मैंने इसके अंदर रख दिया है। और अब इसके ऊपर भी मैंने थोड़ा सा ऑयल लगा दिया था ताकि ये डो जो है ड्राई ना हो, और अच्छे से इसको मैंने ब्रश कर दिया है। और अब इसको किसी भी कपड़े से या प्लास्टिक से अच्छे से कवर करके रख देना है ताकि इसमें हवा बिल्कुल भी ना जाए। तीन से चार घंटे के लिए इसको किसी गर्म जगह पर रख देना है। और ये ले लिया है मैंने हाफ़ के जी चिकन, इसको मैंने इसे छोटे छोटे पीस में काट लिया था, ज़्यादा बड़े पीसेस में इसको कट नहीं करना है। और अब इसे मैं शामिल कर दूँगी थ्री टेबल स्पून टिक्का मसाला, टू टेबल स्पून ऑयल और साथ ही इसमें मैं वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट भी इसमें शामिल कर दूंगी। टिक्का मसाला शामिल करने से चिकन का टेस्ट जो है फिर बहुत ही मज़े का होता है। तो देखें, सब चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है और कोई भी मसाले इसमें मैंने शामिल नहीं किए हैं। और अब इसको कवर करके मैं आधे घंटे के लिए रख देती हूँ ताकि मसाला इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। और अब मैं बना लेती हूँ चिली गार्लिक मायो सॉस, जो कि बहुत ही मज़े का बनता है। तो दो कप ले लिए है मैंने मायोनीज़, एक कप इसमें केचप शामिल कर दिया है और ये लिया है मैंने बारबेक्यू सॉस। इसको सॉस में शामिल करने से इसका टेस्ट जो है थोड़ा और भी अच्छा हो जाता है। हाफ कप मैंने बारबेक्यू सॉस इसमें शामिल कर दिया है। टू टेबल स्पून से मैंने शामिल किया है गार्लिक और लाल कुटी हुई मिर्चों की चटनी, one teaspoon black pepper powder, हाफ़ टी स्पून नमक, वन टीस्पून चिली फ्लेक्स मैंने शामिल कर दिए हैं और अब इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मैं मिक्स कर लूँगी। लहसुन और लाल कुटी हुई मिर्चों की चटनी को मैंने इसमें शामिल किया था तो इससे सॉस का टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा हो गया था। तो देखिए इन सब चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। बारबेक्यू सॉस से भी इसका फ्लेवर जो है बहुत ही अच्छा हो गया था। तो ये देखिए बहुत ही मज़ेदार सा चिली गार्लिक मायो जो है बिल्कुल तैयार है। यही सॉस जब आप बाहर से ख़रीदेंगे तो ये आपको बहुत महंगा भी पड़ता है। तो अब इस रेसिपी से आप इसको घर में बनाएं और इन्जॉय करें। चिकन को जो मैंने मैरिनेट करके रखा हुआ था तो उसको आधा घंटा हो चुका है और अब इसको मैं फ्राई कर लेती हूँ। आयल में भी इसमें शामिल नहीं करूँगी क्योंकि चिकन में मैंने आयल पहले ही शामिल कर दिया था। तो बस अब इसको सिर्फ फ्राई ही करना है। पानी भी इसमें मैं बिल्कुल शामिल नहीं करूँगी क्योंकि चिकन जो है वैसे ही बहुत जल्दी से गल जाता है। तो बस सिर्फ पाँच से दस मिनट तक के लिए इसको मैंने इसमें पकाया था। बस अब इसको मैंने सिर्फ ड्राई ही करना है क्योंकि चिकन के पीस जो है बहुत छोटे मैंने कट किए थे तो इसलिए बहुत जल्दी से ये गल गया था। मीडियम फ्लेम पे चिकन को मैंने पका लिया था। तो ये देखें इसका मसाला जो है बिल्कुल ड्राई हो चुका है और अब चूल्हे की फ्लेम को मैं ऑफ़ कर देती हूँ और अब चिकन को मैं निकाल देती हूँ एक बाउल में ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए तो फिर मैं pizza बनाऊँगी। टिक्का मसाला शामिल करने से चिकन की खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही थी। तो देखिए pizza के लिए मैंने ये थोड़ी वेजिटेबल भी काट ली हैं। तो ये लिए है मैंने ग्रीन वाली शिमला मिर्च, टमाटर और प्याज। इनको मैंने इसे छोटे छोटे पीस में कट कर लिया है और अब इसको मैं साइड पर रख देती हूँ और अब मैं pizza बनाना स्टार्ट करती हूँ। तो ये देखें डो को भी रखे हुए तीन से चार घंटे हो चुके थे तो ये बहुत अच्छे से राइस हो चुकी है। तो देखें इस डो में कितना अच्छा सा ये जाल बन चुका है। इससे पिज़्ज़े की ब्रेड जो है फिर बहुत ही अच्छी बनती है। डो जब राइस होती है तो उसमें एयर हो जाती है। तो उस एयर को ख़त्म करने के लिए देखें इसको मैं दोबारा से अच्छी तरह से दोबारा गूंद लूँगी। तो मैट में मैंने थोड़ा पहले मैदा डस्ट कर लिया था और इस डो को मैं दोबारा से अच्छी तरह से गूंद लूँगी। बहुत अच्छी, बहुत ही सॉफ्ट की डो बनी थी। तो देखिए इसको मैंने अच्छे से गूंद लिया है और ये सारी डो का मैंने एक ही बड़ा सा पेड़ा बना लिया है। पहले मैंने इसको हाथों से ही थोड़ा प्रेस कर लिया था और फिर बाद में इसको मैं अच्छे से बेल लूँगी। तो देखिए पूरी डो का मैंने एक ही बड़ी सी रोटी बना ली है। तो जो मैंने चिली गार्लिक मायो बनाया था उसको पहले मैं इसके ऊपर लगा दूँगी। बहुत ज़्यादा भी इसको मैंने नहीं लगाया था। तो अच्छी तरह से इसको मैंने सारा इसके ऊपर फैला दिया है। अगर आप चिली सॉस लगाना चाहें तो आप खाली वो भी लगा सकते हैं। इससे इसका टेस्ट जो है फिर बहुत अच्छा आता है। चिकन को जो मैंने पहले ही बना के रखा हुआ था उसको मैंने थोड़ा ठंडा कर लिया था और जितना चिकन मैंने पकाया था वो सारा ही इसके ऊपर मैंने डाल दिया है। और अब इसके ऊपर मैं डाल दूँगी थोड़ी सी मोज़रेला चीज़। बहुत ज़्यादा भी इसके ऊपर मैं नहीं डालूँगी क्योंकि बाद में फिर मैंने और भी इसके ऊपर डालनी होगी। और ये जो मैंने सब्जियों को काट के रखा हुआ था इसको भी अब इसके ऊपर मैं सारा डाल दूँगी। तो सबसे पहले मैंने टमाटर इसके ऊपर डाल दिए हैं और अब इसके ऊपर मैं डाल देती हूँ प्याज। सब्ज़ियाँ अपने अपने हिसाब से ही शामिल करनी है, जितनी आपको पसंद हो उसी हिसाब से इसमें शामिल करें। और अब इसके ऊपर मैंने डाल दी है शिमला मिर्च। सब्जियों को सब तरफ फैला के ही डालना है ताकि हर रोल में ही चिकन और सब्जियाँ सब कुछ इसमें आ जाए। और ये देखें थोड़ी सी सब्ज़ी मैंने बचा ली है, इसको बाद में मैं पिज़्ज़े के ऊपर डालूँगी। तो ये देखें सब चीज़ें इसके ऊपर मैंने डाल दी हैं।
आपको जो भी चीज़ पसंद हो आप उस हिसाब से ही इसमें फिलिंग कर सकते हैं। और अब लास्ट में इसमें शामिल करूँगी pizza सीजनिंग। ज़्यादा इसमें ये शामिल नहीं करना है। टीस्पून ये इसके ऊपर मैंने डाल दिया था। तो देखें सब चीज़ें ही इसके ऊपर मैंने डाल दी हैं। और अब ये pizza की रोटी जो है बिल्कुल तैयार है। अब इसको मैं सिर्फ रोल ही करना है। तो देखिए इसकी रोटी को मैंने ज़्यादा मोटा भी नहीं बेला था और ना ही ज़्यादा पतला। और अब दोबारा से इसके ऊपर मैं थोड़ी मोज़रेला चीज़ और डाल दूँगी ताकि pizza जो है थोड़ा चीज़ी सा बने, क्योंकि पिज़्ज़े में चीज़ जो है ज़्यादा ही अच्छी लगती है। तो देखें इस तरह इसको मैं आस्ता आस्ता ऐसे रोल कर लूँगी। बिल्कुल हल्के हाथ से ही इसको ऐसे रोल करना है ताकि चीज़ें जो हैं इसकी बाहर ना निकलें। रोटी बेलते हुए अगर आप नीचे थोड़ा मैदा डस्ट करेंगे तो उससे रोटी जो है फिर चिपकती नहीं है नीचे। तो देखें बहुत इजीली ऐसे रोल हो रही है। तो देखें सारी रोटी को मैंने अच्छी तरह से ऐसे रोल कर लिया है। और अब नॉर्मल साइज़ के मैं इसके पीस कट कर लूँगी। ज़्यादा बड़े पीस भी नहीं कट करने हैं क्योंकि फिर ये राइस होके और भी बहुत बड़े बड़े पीस बन जाएंगे। तो देखें इस तरह ये सारे पीसेस को मैंने ऐसे कट कर लिया है। और ये एक मैंने डिश ले ली है जिसमें मैं इस पिज़्ज़े को बेक करूँगी। तो अब एक एक रोल को उठा के ऐसे ही इसमें मैं डिश में लगाती जाऊँगी। तो हाथों से इसको ऐसे थोड़ा प्रेस भी कर लेना है ताकि अच्छी सी शेप इसकी बन जाए। तो देखिए तकरीबन एक ही साइज़ में इसका पीसेस को मैंने कट किया था। साइडों से इसको ऐसे घुमाना है ताकि देखें इसकी शेप जो है बहुत अच्छी सी फिर बन जाती है। इस तरह रोल करने से pizza roll में थोड़ी नीटनेस आ जाती है। तो एक एक करके सारे रोल ही मैंने इस डिश में रख दिए थे और सारे रोल इस एक ही डिश में आ गए थे। तो देखें इस तरह सब रोलों को मैंने ऐसे डिश के अंदर रख दिया है। तो देखिए माशाल्लाह देखने में ये कितने अच्छे लग रहे हैं। और अब इसको मैं कवर करके रख दूँगी पाँच से दस मिनट तक के लिए ताकि ये थोड़ा से और राइस हो जाए, जिससे फिर ये रोल जो है और भी अच्छे बन जाते हैं। तो ये देखें इसको रखे हुए तकरीबन दस मिनट हो चुके थे। ओवन को मैंने पहले ही प्री हीट कर लिया था। ओवन का टेम्परेचर मैंने रखा था टू हंड्रेड और पंद्रह से बीस मिनट तक के लिए इसको मैं बेक कर लूँगी। पंद्रह से बीस मिनट बेक करने के बाद दोबारा से इसको मैं ओवन में फिर रखूँगी। तो ये देखें तकरीबन इसको ओवन में रखे हुए बीस मिनट हो चुके थे, तो उसको मैंने अब ओवन से निकाल लिया है। और अब इसके ऊपर मैं डाल दूँगी मोज़रेला चीज़। अब इसके ऊपर चीज़ जो है मैं थोड़ी ज़्यादा ही शामिल करूँगी। बच्चों को चीज़ बहुत पसंद है तो इसलिए चीज़ थोड़ी मैंने इसके ऊपर ज़्यादा ही डाली है। अब इसके ऊपर मैंने pizza सीजनिंग भी डाल दी है। और अब जो सब्जियों को मैंने बचा के रखा हुआ था वो सब्ज़ी सारी जो है इसके ऊपर मैं थोड़ी थोड़ी और भी शामिल कर दूँगी ताकि ये फिर देखने में और भी अच्छी लगती हैं। प्याज इसके ऊपर मैंने नहीं डाला था। और अभी देखिए ये ऑलिव मैंने ले ली है, ब्लैक वाले और ग्रीन वाले भी। और अब ये ऑलिव भी मैं pizza के ऊपर डाल दूँगी। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी तो उसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। तो देखिए ऑलिव जो है मैंने इसके ऊपर डाल दिए हैं। और अब इस डिश को मैं दोबारा से ओवन में रखूँगी। सिर्फ इसको इतना ही बेक करना है ताकि ये चीज़ जो है इसके ऊपर से मेल्ट हो जाए। तो चार से पाँच मिनट तक के लिए इसको मैं दोबारा से बेक करने रख देती हूँ ओवन में। ओवन को मैंने बंद नहीं किया था। तो ये देखिए इसको मैंने ओवन में रख दिया है ताकि इसकी चीज़ मेल्ट हो जाए। तो ये देखिए पाँच मिनट बाद मैंने pizza को ओवन से निकाल लिया है और अब ये pizza जो है बिल्कुल परफेक्ट बेक हो चुका है।
चीज़ भी देखें इसके ऊपर बिल्कुल मेल्ट हो गई है। बहुत ही मज़ेदार ये pizza बन के तैयार हुआ था। तो अभी मैं आपको इसका एक पीस निकाल के भी दिखाती हूँ। तो ये देखिए माशाल्लाह कितना मज़ेदार ये pizza बन के तैयार हुआ है। घर में सबको ही pizza roll बहुत पसंद आया था और इसकी ब्रेड भी बहुत ही सॉफ्ट बनी थी। बाज़ार के पिज़्ज़े से ज़्यादा घर में ही आप बहुत अच्छा सा pizza बना सकते हैं और अपने टेस्ट के हिसाब से ही इसको बना सकते हैं। जो चीज़ आपको उसमें पसंद हो वो चीज़ इसमें शामिल करें। तो देखिए pizza roll के ऊपर अब डाल दिया है थोड़ा मैंने केचप और जो सॉस मैंने बनाया था वो भी इसके ऊपर मैंने ऐसे डाल दिया है। आप भी रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, उसका फीडबैक आप मुझे ज़रूर दें। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी आज की रेसिपी? उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। और अगर मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब भी कर दें और बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। दुआओं में ज़रूर याद रखना। फिर मिलूँगी इंशाल्लाह किसी अच्छी सी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।